हेलो दोस्तों, ZeroLab में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज के वीडियो में हम लोग ये एक ब्लूटूथ स्पीकर है, इसको repair करना सीखेंगे। साथ ही मैं इस वीडियो में आपको ब्लूटूथ स्पीकर में इस्तेमाल होने वाले सर्किट बोर्ड के कंपोनेंट से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी साझा करूँगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इसमें छः स्क्रू हैं जिनको हम अनस्क्रू कर लेते हैं। यहाँ पे इनको हम अनस्क्रू कर लेते हैं। जैसा कि आपने देखा, मैंने इसके छः स्क्रू जो थे इसको अनस्क्रू कर लिया है और अब हम इसके बैक साइड का जो बॉडी है इसको अलग कर लेते हैं। इसके बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे कि इसके अंदर हमें दो स्पीकर्स दिख रहे हैं। साथ ही आप इसके अंदर एक ये मेन बोर्ड देख पाएंगे जो इसकी मेन पीसीबी है, और यहाँ पे इसके ऊपर की बटन्स के लिए यहाँ पे एक और पीसीबी दी गई है जिसमें ये पुश स्विच लगे हुए हैं। और ये जो है ये मेन पीसीबी है और मेन पीसीबी से ही हमारे दो स्पीकर जो हैं ये कनेक्ट हैं, दोनों के लिए कनेक्टर दिए गए हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे दोनों साइड एक एक स्पीकर जो है ये इस तरीके से लगा हुआ है, जो कि एक बूफर टाइप का स्पीकर है। और यहाँ पे हमारी मेन पीसीबी जो है ये है और इसमें लगे हुए कंपोनेंट्स के बारे में पहले हम थोड़ा सा जान लेते हैं, क्योंकि जो इसमें लगे हुए कंपोनेंट्स हैं उसके बारे में अगर जानकारी होगी तो हमें इसको repair करने में आसानी रहेगी। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये एक आईसी लगी है जिसको हम ब्लूटूथ डिकोडर आईसी कहते हैं। मैं इस पर क्या मेंशन है आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। इस पे A C one seven zero one A mention है और ये stereo type Bluetooth decoder IC है। तो यहाँ पे ये 24 लेग की एक आईसी जो है ब्लूटूथ डिकोडर आईसी लगी हुई है। साथ ही आप यहाँ पे देख पाएंगे कि दो आईसियाँ और लगी हैं। ये जो दो आईसी हैं इन पे क्या मेंशन है इसको भी हम देख लेते हैं। यहाँ पे इस पे हमको जो मेंशन दिख रहा है वो eight zero zero two A mention है और ये एक class A B audio power amplifier है। और इस तरह की इसमें दो आईसी जो है दोनों ही स्पीकर्स के लिए अलग-अलग दी गई हैं। ये class A B audio power amplifier IC जो है ये टू वाट कंटिन्यूअस पावर जो है आउटपुट करती हैं और यहाँ पे ये लो वोल्टेज पे ही वर्क करती हैं। फाइव वोल्ट डीसी पावर सप्लाई के साथ में ये काम आसानी से कर सकती हैं। इसके अलावा भी इसमें कंपोनेंट आप देख पाएंगे, एक और कंपोनेंट दिया गया है। यहाँ पे ये जो कंपोनेंट है इस पे क्या मेंशन है हम देख लेते हैं। क्योंकि ये जो कंपोनेंट है थ्री लैख का है और इस पे जो मेंशन है मैं आपको दिखाने का प्रयास करता हूँ। यहाँ पे A one S H B जो है इस पे मेंशन है और ये जो है एक पी चैनल मॉसफेट है। इसका इस्तेमाल जो है वो बैटरी प्रोटेक्शन या लोड स्विच या पावर मैनेजमेंट में यूज़ होता है। और ये जो पावर मॉस्फेट है, इसी के द्वारा इसमें लगे हुए लिथियम आयन बैटरी या सेल को चार्ज किया जाता है। ज़्यादातर जब हमारी बैटरी से संबंधित फॉल्ट आती है, जैसे बैटरी चार्ज नहीं हो रही है, ऐसी कंडीशन में यही पावर मॉस्फेट जो है ये ख़राब होने के चांसेस रहते हैं। तो ऐसे में अगर हमारी बैटरी बिल्कुल ओके है और फिर भी हमारी बैटरी चार्ज नहीं हो रही, तो ऐसी कंडीशन में यही पावर मॉस्फेट जो है रिस्पॉन्सिबल होता है। इसके अलावा हमारे पीसीबी में कुछ और कंपोनेंट्स जो हैं प्लेस हैं। यहाँ पे आप देख पाएंगे कि ये हमारा टीएफ कार्ड जो मेमोरी कार्ड है उसके लिए स्लॉट दिया गया है। तो यहाँ से हम मेमोरी कार्ड अपनी इंसर्ट करते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे 3.5 पॉइंट mm ऑक्सिलरी कनेक्टर जो है यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा आप यहाँ पे देख पाएंगे यूएसबी डिस्क या यूएसबी ड्राइव के लिए यहाँ पे हमें पोर्ट दिया गया है। और यहाँ पे आप देखेंगे कि एक और हमें माइक्रो यूएसबी पावर सप्लाई के लिए पोर्ट दिया गया है। यहाँ से हम पावर इनपुट करते हैं बैटरी चार्जिंग के लिए, या विदाउट बैटरी भी हम इसको जो है यूज़ कर सकते हैं ब्लूटूथ स्पीकर को। तो यहाँ पे इस तरीके से इसमें इस साइड के ये कंपोनेंट्स जो हैं हमने देखे कि यहाँ पे प्लेस्ड हैं। और इस पीसीबी में इसके अलावा जो है आप यहाँ पे माइक भी देख पाएंगे, एक माइक भी प्लेस्ड है। और इस तरीके से यहाँ पे ब्लूटूथ एंटीना जो है यहाँ पे पीसीबी में ही दिया गया है। और ये हमारा ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए ब्लूटूथ एंटीना हो गया। यहाँ पे इस ब्लूटूथ स्पीकर में जो बैटरी है वो ख़राब हो चुकी है, यानी ये ब्लूटूथ स्पीकर जो है लगभग पाँच से छः साल पुराना है और ये परमानेंटली यूज़ हो रहा था। यहाँ पे इसमें जो बैकअप है वो अब बिल्कुल नहीं रहा है। और यहाँ पे आप देख पाएंगे एक नोकिया टाइप की एक बैटरी जो है यहाँ पे प्लेस है। तो ये बैटरी जो है ये डैमेज होने पर हम इसी तरह की मोबाइल की अगर हमारे पास कोई सही बैटरी है उसको हम प्लेस कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसमें लिथियम आयन सेल जो है उसको यूज़ कर सकते हैं। लिथियम आयन सेल जब भी यूज़ करें तो उसमें बीएमएस का प्रयोग निश्चित ही करें। तो यहाँ पे इस बैटरी को हम धीरे से निकाल लेते हैं और फिर इसके बाद मैं यहाँ पे इस बैटरी को दिखाता हूँ कि ये कौन सी बैटरी यूज़ की गई है। तो यहाँ पे ये बैटरी जो है ग्लू के द्वारा जोड़ी गई है, इसको हम निकाल लेते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने ये बैटरी जो है इसको निकाला है। इसका एक वायर जो है रेड जो पॉजिटिव वायर है वो ब्रेक हो गया है। यहाँ पे बैटरी को हम खोल के देखते हैं कि इसमें बैटरी जो है कौन सी लगी थी। और यहाँ पे आप देख पाएंगे ये वायर जो है इस बैटरी से अलग हो गया है और इस बैटरी को हम धीरे से रिमूव कर लेते हैं। इसके बाद हम ये जो बैटरी है इस पर क्या मेंशन है ये देख पाएंगे। काफ़ी अच्छा बैकअप दे रही थी, ऐसा नहीं कि बैकअप नहीं दे रही थी। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये एक Chinese brand Nokia type battery है बी एल फाइव सी, और निश्चित ही इसमें बी एम एस सर्किट जो है अंदर लगा हुआ है। और ये बैटरी जो है इसको हम रिप्लेस कर देंगे, लिथियम आयन सेल इसकी जगह पे लगाएंगे। ये मैं कोशिश करता हूँ कि इसके अंदर का बीएमएस दिखा पाऊँ, लेकिन ऐसा संभव नहीं हो पा रहा है। ये आप देख पाएंगे काफ़ी ज़्यादा ये फूली हुई है। तो ऐसी कंडीशन में बैटरी जो है वो पूरी तरीके से डैमेज हो जाती है।
और मैं अब आपको यहाँ पे ये बैटरी जो है इसको रिप्लेस करूँगा और इसकी जगह पे लिथियम आयन सेल जो है हमारे पास है 2500 मिली एम्प आवर कैपेसिटी वाला। तो यहाँ पे हम बीएमएस जो है इस सेल में लगा देंगे, जिससे कि इसमें प्रोटेक्शन फीचर जो है वो आ जाएंगे और जिसके बाद हम इसको अपने ब्लूटूथ स्पीकर के साथ कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे ये प्रॉपरली हमारे ब्लूटूथ स्पीकर में वर्क करेगा। तो यहाँ पे लिथियम आयन सेल को प्रोटेक्शन देना बेहद ही ज़रूरी है। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, हमने अपने लिथियम आयन सेल में बीएमएस जो है one S B M S place कर दिया है और इसके बाद सेल जो है फुल्ली प्रोटेक्टेड रहेगा, कोई भी चांस नहीं रहेंगे कि सेल हमारा डैमेज हो। तो इस तरीके से अब हम क्या करेंगे कि इस सेल को अपने ब्लूटूथ स्पीकर के वायर्स जो हैं बैटरी के, इनके साथ कनेक्ट कर देंगे, जिसके बाद हम इस ब्लूटूथ स्पीकर को जो है repair कर पाएंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो ब्लैक वायर है इसको मैं पी माइनस वाले पॉइंट के साथ कनेक्ट करूँगा। यहाँ पे पी माइनस के पॉइंट के साथ इसको कनेक्ट करना है। इसके बाद हम जो पॉजिटिव वायर है उसको कनेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं पॉजिटिव वायर जो है ये टूट गया था, इसको मैं थोड़ा सा इसके अंदर का वायर जो है इसको निकाल लेता हूँ, जिसके बाद हम इसको भी बीएमएस के पी पॉजिटिव वाले पॉइंट के साथ कनेक्ट कर देंगे। यहाँ पे सोल्डरिंग फ्लक्स जो है मैंने इस पर लगा लिया है और इसके बाद हम अपने बैटरी के पी प्लस वाले पॉइंट के साथ इसको कनेक्ट कर देंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, मैंने पी प्लस वाले पॉइंट पे रेड वायर जो है कनेक्ट कर दिया। यहाँ पे इस तरीके से हमने अपनी बैटरी जो है इसको जोड़ दिया है। अब हम इसको यहीं पे प्लेस कर देंगे। यहाँ पे बैटरी जो है प्लेस करने के लिए ही स्पेस दिया गया है और इस तरीके से जो मेन बोर्ड है इसको हम यहाँ पे प्लेस कर देंगे और साथ ही इसका जो कंट्रोल पैनल पीसीबी है इसको भी मैंने प्लेस कर दिया है। इसके बाद आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है ये रेडी हो चुका है यूज़ के लिए। तो अब इसकी पावर बटन को प्रेस करते हैं, आप यहाँ पे देख पाएंगे कि ये प्रॉपरली अब वर्क करने लगा है। तो इस तरीके से जो ब्लूटूथ स्पीकर है इसमें हमने बैटरी जो है ये रिप्लेस की है, लिथियम आयन सेल रिप्लेस किया और अब ये पहले से दुगना जो है बैकअप देगा। चूँकि यहाँ पे बैटरी जो है हमने 2500 मिली एम्प पावर कैपेसिटी वाली लगा दी है। अब मैं इसमें जो है ग्लू गन से यहाँ पे ग्लू जो है थोड़ा लगा दूंगा, जिससे कि बैटरी जो है अपनी जगह पे फिक्स हो जाएगी और किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी। तो इस तरीके से हम एक ब्लूटूथ स्पीकर में जो बैटरी है उसको रिप्लेस कर सकते हैं और इसको repair कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये जो ब्लूटूथ स्पीकर है इसको आप आसानी से repair कर पाएंगे और इसके संबंध में आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जो है मिली होगी। तो आज के वीडियो में इतना ही। Thanks for watching, have a nice day.